Audio Jungle.
Good morning. सभी दिल्ली वासियों के लिए बहुत अच्छी खबर लेकर मैं इस वीडियो में आया हूँ और वो ये है कि उपराज्यपाल ने HOME ISOLATION के फैसले को बदल दिया है। आइए जानते हैं पूरी खबर विस्तार से। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट्स आपको लगातार मिलती रहें। और साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा ताकि सभी को जानकारी हो जाए। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। तो जानते हैं पूरी खबर विस्तार से। केजरीवाल सरकार के कड़े संघर्ष के बाद उपराज्यपाल अनिल बैजल ने दिल्ली के हर कोरोना मरीज को अनिवार्य रूप से स्वास्थ्य जांच के लिए कोविड केयर सेंटर भेजे जाने के आदेश को वापस ले लिया है। अब जिला सर्विलांस अधिकारी द्वारा भेजी गई टीम मरीज के घर पर देखेगी कि मरीज HOME ISOLATION में रह सकता है या उसे कोविड केयर सेंटर या कोविड हेल्थ सेंटर या अस्पताल भेजने की ज़रूरत है। इसका मतलब ये हुआ कि पहले जिला सर्विलांस अधिकारी के द्वारा जो टीम भेजी जाएगी वो ये डिसाइड करेगी कि पेशेंट को कहाँ रहना है, HOME ISOLATION में रहना है या कोविड केयर सेंटर में और या फिर हॉस्पिटल में। दिल्ली में पुरानी HOME ISOLATION की व्यवस्था बहाल हो गई है, जो दिल्ली सरकार की बड़ी जीत है। इसके पहले भी उपराज्यपाल ने केजरीवाल सरकार के कड़े विरोध के बाद पाँच दिन बाद HOME ISOLATION की अनिवार्यता के फैसले को वापस ले लिया था। तो आइए जानते हैं और इसके बारे में विस्तार से। तो आइए जान लेते हैं क्या है इसके नियम। नए फैसले के अनुसार जिला सर्विलांस अधिकारी द्वारा भेजी गई आइसोलेशन टीम, टीम के आकलन के बाद ही कोविड पॉजिटिव मरीज को HOME ISOLATION की अनुमति दी जाएगी। जो आइसोलेशन टीम भेजी जाएगी वो ये डिसाइड करेगी कि HOME ISOLATION में रखा जा सकता है या नहीं, और उसके बाद ही उसको HOME ISOLATION की परमिशन मिलेगी। इसके तहत कोविड मरीज के लिए उसके आवास पर तय दिशा निर्देश के अनुसार अलग-अलग कमरा, बस जो पेशेंट घर पर रहेगा उसके लिए अलग कमरा, अलग शौचालय की सुविधा होनी चाहिए और मकान कम से कम दो कमरों का होना चाहिए। अगर मरीज के घर में आइसोलेशन के लिए पर्याप्त सुविधा नहीं है तो रोगी को कोविड केयर सेंटर में भर्ती कराया जाएगा।
HOME ISOLATION में रहने वाले मरीज को कैट एंबुलेंस नंबर के साथ परामर्श के लिए एक संपर्क नंबर भी दिया जाएगा, ताकि मरीज में कोरोना के लक्षण तेज होते ही उसे अस्पताल में पहुंचाया जा सके। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सबको जानकारी हो जाए। Okay, thank you.